आगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे प्रार्थना है करिम्या सोचें आप डेटा इंट्री ऑपरेटर यानि बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटिंट आप टैली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में जर्नल वाउचर क्या है और उसमें ट्रांजेक्शन कैसे रिकॉर्ड करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको क्रेडिक नोट वाउचर क्या है और उसमें सेल्स रिटन के ट्रांजेक्शन कैसे रिकॉर्ड करते हैं ये बताया था और आज आप जानेंगे जर्नल वाउचर के बारे में यहां आपको एक confusion हो सकता है जिसे हम पहले ही दूर कर देते हैं हमने आपको manual accounting में बताया था कि जितने भी transactions होते हैं उन्हें जर्नल में record किया जाता है या सररी शब्दों में कह सकते हैं जर्नल एक पुस्तक के रूप में होती है जिसमें सभी transaction तिथिवार और क्रामानुसा record किया जाते हैं और ये भी बताया था कि टैली ने computer accounting में जर्नल के इस्थान पर transactions record करने के लिए आठ अलग-अलग standard accounting vouchers बना दिये हैं जिसमें से अभी तक हम साथ vouchers के बारे में समझ चुके हैं और जो आठवा voucher है जिसके बारे में हम इस वीडियो में समझाने जा रहे हैं उसका नाम भी टैली ने जर्नल voucher रखा है यहां हमारा कहने का मतलब यह है कि manual accounting में जो जर्नल होता है टैली ने उसे आठ vouchers में बाढ़ दिया है और उसका जो आठवा voucher है उसका नाम भी जर्नल voucher है तो यहां पर आपको यह confusion नहीं होना चाहिए कि manual accounting का जर्नल और टैली का जर्नल voucher दोनों एक ही है जैसा कि हमने आपको vouchers क्या है और उनके उप्योग वाली वीडियो में बताया था टैली में जर्नल voucher में जो entries record की जाती है वो है opening entries, rectifying entries, transfer entries, adjustment entries, closing entries, entries regarding dishonor of checks, credit purchases and sell of things other than goods entries of goods withdrawn by the owner for personal use etc अभी सरम भाशा में इतना समझ लेजिए कि जिन transactions को हम टैली की इस वीडियो सिरीज में पहले बताये गए साथ vouchers में से किसी भी voucher में record नहीं कर पाते हैं उन्हें जर्नल voucher में record किया जाता है यहां आपको एक बात और बता दें कि इस voucher में adjustment entries की जाती हैं इसलिए इसे adjustment voucher भी कहा जाता है अभी हम आपको इस वीडियो में कुछ subtle entries बता रहे हैं बाकी सबी entries आगे हम आपको जर्नल voucher के advance पार्ट में बताएंगी क्योंकि इसके पहले हमें बहुत सी अन्य बातों की जानकारी होना भी आवश्यक है यहां एक और महतुपून बात समझ लीजिए कि जर्नल voucher में transaction को receipt voucher, payment voucher और contra voucher की तरह ही debit और credit का उप्योग करते हुए record किया जाता है यानि voucher mode में ही record किया जाता है फर्क सिर्फ इतना है कि receipt voucher और payment voucher दोनों में transactions record करते समय एक पक्ष cash या bank का होता है और contra voucher में transaction record करते समय दोनों ही पक्ष cash और bank के होते हैं जबकि जर्नल voucher में prior cash या bank account का उप्योग नहीं किया जाता है आईए अब जर्नल voucher से संबंदे कुछ transactions record कर लेते हैं हमारा पहला transaction है दो मई को royal furniture के bill number 311 से हमने 25,000 रुपए का furniture उधार खरीदा पहले हमने बताया था कि ये ती कोई ऐसी वस्तू हम उधार खरीदते हैं जो पेचने के लिए नहीं है यानि हम जिसका व्यापार नहीं करते हैं तो ऐसे transactions को जर्नल voucher में record करते हैं यहां ये भी ध्यान रखें कि यदि हमने furniture नकत खरीदा होता तो इस transaction को हम सीधे payment voucher में record करते इस transaction में प्रभावित होने वाले दोनों पक्ष कौन से हैं और उनमें कौन सा debit होगा और कौन सा credit इसकी practice हम आपको पहले अच्छे से करवा चुके हैं यहां Royal Furniture का account credit होगा और furniture account debit होगा आए जर्नल voucher में transaction record करने के लिए आगे बढ़ते हैं अभी हम Gateway of Tele पर हैं accounting voucher के लिए V प्रेस करेंगे यहां Journal Voucher की shortcut की है F7 हम इसे प्रेस कर रहे हैं देखिए Journal Voucher creation screen आ गई है date बदलने के लिए F2 प्रेस करें date चेंज करने के बाद enter प्रेस करें particular के नीचे DR दिखाई पड़ रहा है यहां हमें जिस account को debit करना है उसे सिलेक्ट करना होगा हम furniture account सिलेक्ट कर रहे है इसके बाद यहां amount डाले enterprise करते हुए हम CR पर आ गए है यहां हमें CR ही चाहिए इसके enterprise करके आगे बढ़ें अब हमें जिस account को credit करना है यहां उसे सिलेक्ट करें चुकि royal furniture का laser बना हुआ नहीं है तो उसे बना लेते हैं त्यान रखें इसका laser sundry creditors ग्रुप में बनेगा उसका कारण यह है कि यह भी हमारी देंदारी है देखें CR में royal furniture का नाम आ रहा है साथ ही credit में amount भी आ गया है यहां इसका narration type करें अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लें दूसरा transaction है हमें अशुक traders से commission का 5000 रुपए का ICICIE bank का जो check एक मई 2020 को प्राप्त हुआ था जैसे हमने state bank of India में जमा किया था वो चाहें कि 31 मई को bank से dishonor होकर यानि bounce होकर वापिस आ गया इस transaction को ध्यान से देखें इस तरह का transaction न तो payment है न receipt है न purchase है और नहीं sell और जैसा कि हमने आपको बताया था कि जो transaction किसी voucher में record नहीं होता उसे journal में record करते हैं सबसे पहले F2 की press करके तारीख बदल ले ध्यान देख हमें जब check प्राप्त हुआ था तब हमने सीधे commission account को credit करके bank account को debit कर दिया था पर यहां हम commission account को debit न करते हुए सीधे उस party के account को debit करेंगे जिसने हमें check दिया था क्योंकि हम commission वापस नहीं कर रहे हैं commission तो हमें लेना ही है अब हमें यह amount उस party से लेना है इसलिए यहां हम उस party को debit कर रहे हैं अब यहां पर amount डाल दे अब आगे देखते हैं जब हमें check प्राप्त हुआ था तो हमने उसे bank में जमा किया था और transaction record करते समय bank के account को debit किया था और अब bank ने हमें वो check वापस दे दिया है तो हमें bank account को credit करना होगा यानि हमारा यह transaction इस तरह से record होना है DR में तो हमने अशुक trader select कर लिया किन्तु CR में list of ledger account में bank का नाम नहीं आ रहा है ऐसा इसलिए है क्योंकि prior journal voucher में cash या bank account का उप्योग नहीं किया जाता है यही कारण है कि tally हमें यहां यह ledgers नहीं दिखा रहा है इसके लिए आप सीधे cash या bank का नाम टाइप करें हम state bank of india टाइप कर रहे है देखे state टाइप करते ही list of ledger account में bank का नाम दिखाई पढ़ने लगा है इसका एक तरीका और भी है आप list of ledger account में show more पर double click करें ऐसा करते ही cash और bank से संबंधित सभी ledgers के नाम दिखाई पढ़ने लगेंगे आप उनमें से अपनी आवशक्ता के अनुसा लेजर से लेक कर सकते हैं हम state bank of india से लेक कर रहे हैं क्रेडिट में amount अपने आप आ गया है एंटरप्रेस करें एंटरप्रेस करते ही bank allocation window आ गई है इसमें यहां हमें वापस आये यानि dishonor हुए check का नंबर टाइप करना है यहां पर check की तारीक टाइप करनी होगी अंत में narration टाइप करें और आप इस voucher को accept करने आईए आपको जर्नल में record होने वाले कुछ transactions और बता देते हैं मालीजे हमारा व्यापार कपड़े का है और हमने अपने शोरूम का पुराना furniture शरद यादव को उधार बेचा देखते हैं इस transaction को कैसे record करेंगे इस transaction को देखने से ही पता चल रहा है कि इसमें sell की गई है पर जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया हम जिन वस्तूं का व्यापार करते हैं उनके अलावा अन्य कोई सामान बेचते हैं यानि sell करते हैं तो इस तरह के transaction को sales voucher में record नहीं किया जा सकता है उसके स्थान पर यदि हम इस तरह का कोई सामान नगत बेचते हैं तो उसे directly receipt voucher में record किया जाता है और यदि उधार बेचते हैं तो उसे हम journal voucher में ही record करते हैं एको transaction देखते हैं माली जे हमने सुधीर दुबे को 50,000 रुपए उधार दिये थे जिसका ब्याज 1,000 रुपए हम उससे लेना है तो देखते हैं इस transaction को कैसे record करेंगे यहां ध्यान रखें कि हमें ब्याज प्राप्त नहीं हुआ है सिर्फ हमें लेना हैं इसलिए उसका provision कर रहे हैं इस वीडियो में आपने जर्नल वाउचर के कुछ सामान्य उप्योगों के बारे में जाना आगे intermediate level में हम आपको इसके अन्य महत्पून उप्योगों के बारे में बताएंगे इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अभे हमने vouchers में जो transactions record किये हैं उन्हें day book में कैसे देखते हैं साथ ही बताएंगे कि transactions में जो legis उप्योग किये थे उन पर transactions का क्या प्रभाव पड़ता है यानि वेलेजस में कैसे दिखाई पड़ते हैं